तो हेलो भाइयों और उनकी बहनों, तो यार मैं आया हूँ क्योंकि फाइनली ant man 3 का ट्रेलर तो आ ही गया और उसको पूरा देखने के बाद मैं सिर्फ एक ही चीज बोलना चाहूंगा, बड़े खूबसूरत हो आप।
चलना।
चलिए बिना cassie lang को ताके वीडियो शुरू करते हैं। तो ट्रेलर की शुरुआत होती है एंटमैन के साथ, जिसमें वो काफी खुश नजर आता है। और ये वाला सीन देख के ना जाने मुझे ऐसा क्यों लगा कि ये जो वीडियो शूट हो रही है शायद यूट्यूब के लिए, क्योंकि पीछे जब वो लड़का इसे देखकर चौंकता है तो वो इसे देखने के बाद सीधे कैमरे में देखता है। और यार ऐसा हो भी सकता है क्योंकि हमने मिस मार्वल में देखा था कि ये जना पॉडकास्ट में आने लगे हैं, वैसा ही जैसे हमारी कम्युनिटी के बहुत सारे लोग आ रहे हैं। खैर छोड़ो ये फालतू की बातें, किसी और दिन करते हैं, अभी फोकस करते हैं ट्रेलर पर। हाँ तो उसके बाद हमें दिखाई जाती है cassie lang, खूबसूरत महिला। हाँ तो cassie lang वहां पर अपना एक्सपेरिमेंट बताती है और वो जैसे ही एक्सपेरिमेंट को एक्सप्लेन करती है तो जेनेट को पता नहीं कुछ याद आ जाता है और वो बोलती है तुरंत तुरंत इस मशीन को बंद करो। लेकिन वो मशीन बंद होने से पहले ही उन पांचों को अपने अंदर खींच लेती है। और यार जब अंदर जाने के बाद जब हमें क्वांटम रेम का सीन बताया जाता है, ये यार मुझे बहुत अच्छा लगा। मतलब इस सीन के विजुअल इफेक्ट्स मुझे तो काफी ज्यादा अच्छे लगे, क्योंकि इसे देखने के बाद मुझे सीधा टाइटन ग्रे याद आया, इन्फिनिटी वॉर वाला। उसके बाद आगे काफी सारे सीन्स बताए जाते हैं जिसे देखकर पता लग जाता है कि यहाँ का रूलर kang the conqueror ही होगा। और, और यार ट्रेलर में एक पावर सोर्स भी बताया गया है और मुझे तो ऐसा लगता है कि इसी के अराउंड पूरी कहानी घूमेगी। शायद यही वो चीज है जिसे एंटमैन चुराने वाला हो इस मूवी में। और यार इसके बाद एक सीन आता है जहां पर कुछ रिंग टाइप्स बना होता है और यार वो मुझे शैंगची की टेन रिंग्स की जैसा ही लगा जब वो वेनवू के पास थी ब्लू कलर की, क्योंकि यार दोनों का पैटर्न काफी ज्यादा सिमिलर है। और मेरी बात कंफर्म तो शैंगची के पोस्ट क्रेडिट सीन से हो जाती है, जहां पर मुझे पता नहीं लेकिन कोई तो बोलता है कि ये रिंग्स इस यूनिवर्स की नहीं है और ये कहीं पर तो सिग्नल भेज रही है, तो वो रिंग शायद सिग्नल kang the conqueror को ही भेज रही होंगी। और फिर फाइनली जब एंटमैन और kang the conqueror दोनों आमने सामने होते हैं और तभी kang the conqueror Ant-Man के सामने एक ऑफर रखता है कि मैं तुम्हें यहाँ से बाहर निकाल सकता हूँ, लेकिन उससे पहले तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। अब यार देखो इस ट्रेलर में हमें kang the conqueror से वो विलन वाली वाइब तो मिली नहीं है, क्योंकि इसने कुछ ऐसा गलत भी किया नहीं है ट्रेलर में। तो हाँ ऐसा हो सकता है कि kang the conqueror अपना काम कराने के लिए साम दाम दंड भेद का इस्तेमाल करे और वो अभी तो राजा की तरह हाथ बढ़ा रहा है दोस्ती, लेकिन जब एंटमैन मना कर देगा काम करने के लिए तो वो अपने असली औकात पर आ जाएगा। और हाँ ट्रेलर के लास्ट में वो उससे एक शब्द बोलता है। अब मुझे ऐसा लगता है कि उसने एंटमैन को कन्विंस करने के लिए ये शब्द बोला होगा, क्योंकि जब क्योंकि एंटमैन उसके यूनिवर्स में जिसे बचा रहा है वही उसे नहीं पहचानते और किसी और यूनिवर्स में बैठा बंदा उसे एंटमैन करके पुकार रहा है तो यार उसका दिल तो पिघल ही जाएगा। तो यार बस आज के लिए इतना ही, वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो को लाइक कर देना जाते जाते।